भाई बैरल का रिकॉइल दिखता है। <laughs> तो और मेरे भाई लोग क्या हाल चाल यार। अब भाई आज का गेम प्ले इतना औसम होने वाला है ना, तुमको देख के मजा आ जाएगा। तो एक सोलो स्क्वाड का गेम प्ले है, अपन आए पोचिंकी में, और तुमको मैं पहले ही बोल देता हूँ कि आज हम दो रिकॉर्ड तोड़ने की कोशिश करेंगे। एक तो पोचिंकी अपने हाईएस्ट किल का और दूसरा तीस किल का। वैसे तीस किल का कोई रिकॉर्ड तो नहीं है मेरा, बट तीस किल करने का मजा ही आता है। लेकिन पोचिंकी अगर रिकॉर्ड तोड़ने की फुल कोशिश करेंगे, पोचिंकी का I think highest किल मेरा पच्चीस से चौबीस है। तो भैया देखते हैं आज हो पाता है कि नहीं। अब यहाँ पर शुरुआत तो अपन ने कर ली थी, बोनी हो गई थी। उसके बाद देखो फाइव हाउस में ज़बरदस्त लड़ाई हो रही, तो यहाँ मैंने फटाफट लूटा। अब मेरा ध्यान उधर ही था, अब मैं डायरेक्ट वहाँ नहीं गया, बल्कि मैंने डिसाइड करा कि मैं यहाँ जो भी है टनल सीवर जो भी है यहाँ से होके जाऊँगा, ताकि मेरे को एक सेफ पैसेज मिल सके। अब देखो भाई यहाँ से तुम लोग थोड़ा ध्यान से गेम प्ले देखना, क्योंकि यहाँ से तुमको सांस लेने का मौका नहीं मिलेगा। मेरे को खुद नहीं मिल रहा था भाई, घर से, जमीन से, आसमान से, हर जगह से बंदे आएंगे बस, और तुम्हारा भाई जो बचाएगा ना, मजा आ जाएगी तुमको। अब देखो बड़ी बड़ी बातें मैंने कर दी, अभी तक सन्नाटा है, लेकिन अब बस देखता जाओ, पार्टी शुरू हो गई है। अब यहाँ पर मैंने एक कोई शिकार बना लिया था, बट वहां पर लड़ाई हो रही थी, बट मेरा मेन फोकस इन घरों पे था, कोई मेरे को ना देख रहा हो। वेल मैंने एक और नॉक फिनिश कर दिया, और जिस बात का मेरे को डर था वही हुआ, लोग मेरे को ढूंढने आ गए। तो यहाँ पर मैंने इसको भी नॉक कर दिया, बट इसको फिनिश करना बड़ा डिफिकल्ट होने वाला है। अब यहाँ पर मेरे को एक और बंदा दिखा जो कि पेड़ के पीछे था। अब इसको तो मैंने फिनिश कर दिया, लेकिन एक बंदा जो बच रहा था, जो बचने की कोशिश कर रहा था, मेरे को इस बात का डर था कि कहीं उसे रिवाइव ना मिल जाए, क्योंकि देखो भैया फाइव हाउसेज में कोई अकेले तो उतरता नहीं, उसके पास उसकी टीम ज़रूर होगी। और जिस हिसाब से यहाँ पर मैंने बंदों को मारा है, एक ना एक बंदा तो बच ही रहा होगा उस टीम का। लेकिन तभी ये भाई साहब फिनिश हो गए, तो मेरे को थोड़ा सुकून मिला कि चलो मेरा किल नहीं जाएगा कहीं। लेकिन तभी मेरे को फुटस्टेप भी आए, भाई मैं सही था, इसका टीममेट है यहाँ पर, बस टाइम पे वो आ नहीं पाया। अब देखो सामने वाले घरों में भाई गंदी लड़ाई होने लगी, दो स्क्वाड आपस में भिड़ गए और एक बंदा यहाँ पर है। अब मेरे को ऐसा साउंड आ रहा है वो घर के अंदर है, बट ऐसा है नहीं, वो घर के बाहर है। अब इसको मारते वक्त मैं ये सोच रहा था इसका कोई टीममेट घर के अंदर है, क्योंकि साउंड ऐसा ही आ रहा था कि वो बंदा घर के अंदर हो, लेकिन ऐसा था नहीं। वह यहाँ पर मैं चुपचाप बाउंड्री के पास बैठ गया, because मुझे चाहिए थे फ्री के किल, क्योंकि सामने जो बंदे थे वो अपनी लड़ाई में इतना डिस्ट्रैक्टेड थे ना कि उन्होंने मेरे बारे में सोचा भी नहीं होगा। तो ऐसे में अगर वो बाहर निकले ना तो मेरे को फ्री की किल मिल जाएगी।
वो तो नहीं निकले, बट हाँ ये भाई साहब आसमान से जरूर उतरे, तो इनको हमने टपका दिया। I think ये शायद रिस्पॉन हुआ था, लेकिन भाई ये अकेला रिस्पॉन नहीं होगा, पूरी टीम होने वाली है रिस्पॉन, वो भी यही पोचिंकी में फाइव वर्सेस पे। लेकिन उससे पहले मैंने इनको बचा दिया तो मेरे को एक बढ़िया किल मिल गई। अच्छी बात ये थी कि ये फिनिश हो गया, नॉक नहीं हुआ, वरना इसको रिवाइव हो जाता। अब देखो यहाँ पर एक और बंदा उतरा था, मेरे को साउंड आ गया था और ये बंदा छुप रहा था। भाई तुमने देखा कि नहीं मैं एम फोर कैसे स्प्रे करता हुआ गया था, मतलब असॉल्ट राइफल को एल एम सी की तरह यूज कर रहा हूँ। और जो भी यहाँ पर मैंने इसको मार दिया, जा ही रहा था कि एक और बंदा उतरा। वेल इसको भी मैंने बजा दिया। मैं किल फीड नहीं पढ़ता तो तुम लोग जरा कमेंट सेक्शन बताना क्या इन बंदों को मैंने मारा था, ये मतलब वापस से रिस्पॉन हुए थे मेरे मारने के बाद, ये कहीं और के बंदे थे। अब जो भी हो यहाँ पर मैं थोड़ा लूट रहा था कि तभी मेरे को फुटस्टेप है, मैं कहा भाई एक और रिस्पॉन हो गया। अब ये मेरे को देख के छुपने लगा। अब ये क्योंकि बिल्डिंग में चला गया था तो मेरे को इसका पीछा करना पड़ा। अब ये दरवाजे के पास टिपिपी ले रहा था तो मैंने वहां पर नेट कर दिया इस उम्मीद में कि वो पीछे हटेगा और जब नेट फटेगा तो मैं पुश कर दूंगा, उसे सुनाई नहीं देगा कि मैं पुश कर रहा हूँ। बट जिस हिसाब से मेरे मुंह पे पुश करा मैं समझ गया ये बट्टूर है। तो यहाँ पर मैंने इसको मार दिया, इससे ज़्यादा मेरे को कुछ मिला नहीं। मैं जाने लगा फायरिंग की तरफ, लेकिन तभी मेरे को पीछे से फिर फुटस्टेप आए, लेकिन ये भी बॉट था। अब यहाँ पर मैं समझ गया था कि बॉट्स आ रहे हैं, अब मेरे को उधर ही जाना पड़ेगा जिधर फाइटिंग हो रही है, मतलब फायरिंग तो हो ही रही है पोचिंकी में ज़बरदस्त। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लूटा इन डब्बों को क्योंकि मेरे को एमो वगैरह तो चाहिए था। तभी मेरे को एक और फुटस्टेप आया, मैं कहा यार एक और बॉट। ओ भाई ये बंदा निकला, वो तो कहो मेरा एम सही जगह पर पड़ गया है, थोड़ा इधर उधर होता तो मेरे को खा जाता है यहीं पर। अब देखो इसको मारने के बाद फाइनली मैंने डिसाइड कर लिया कि यहाँ मैं नहीं रुकूंगा, मैंने कुछ ज़्यादा ही किल निकाल लिया। तो मैं रोड क्रॉस करके इस जगह पर आ गया क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा फायरिंग हो रही थी भाई, बहुत ज़्यादा ही हो रही थी। और तुम यहाँ खुद देखना, यहाँ पर दो टीमें आपस में भिड़ी हुई थी और मैं थर्ड पार्टी करके फुल मजे लेने वाला हूँ। अब ये भाई किसी से तो बच रहा था, किससे बच रहा था ये पता नहीं है मुझे, लेकिन तभी सामने वाले घर में मेरे को एक बंदा दिखाई दिया। ये दिख तो रहा है बट ऐसा एंगल पे नहीं कि मैं इससे पंगा लूँ, लेकिन ये भाई साहब पुश करने की सोच रहे थे तो इनको मैंने मार लिया। अब देखो उसको मैंने बचा के एहसान करा है, वरना ये पुश जो कर रहा था ना उसको मार देता।
अब यहाँ पर मैंने एक और नॉक निकाला, मैं फिनिश नहीं कर पाया, बट वो बंदा गड्ढे में कूद गया और क्योंकि रेड जोन आ गया तो मैं सोचा उसके टीममेट का वो वेट करेगा, वो एक गड्ढे में सेफ जगह पर बाहर नहीं निकलेगा, क्योंकि अगर बाहर निकला तो वो सामने वाला बंदा मेरी किल चुरा लेगा। तो मैं रेड जोन से बचने के लिए अंदर आ गया और भाई रेड जोन जैसे ही खत्म हुआ वो बाहर निकला है और इसने चुरा ली उसकी किल। भाई ये मेरे को इसके बहुत गुस्सा आ रहा था, एक तो मैं इसको बचा रहा था और ये मेरी किल चुरा रहा है। अब देखो ज़्यादा कुछ किया जा सकता नहीं था सिवाय इंतज़ार के। अब वो बंदा मेरे इंतज़ार में बैठा था, मैं उसके इंतज़ार में बैठा था, और तभी मेरे पीछे एक बंदा आ गया। अब मैंने सोचा कि ये बॉट है, मतलब मैं इसे बॉट समझ रहा था। मैंने सोचा था ये बॉट यहाँ पर टहलेगा तो सामने जो घर में बंदा है वो उसको मारने के लिए बाहर निकलेगा या फिर पीक देगा तो मैं उसको मार दूंगा। लेकिन तभी इसने भाई बाइजन चलाई और प्रोन हो गया, रिलोड करी तो मैं समझ गया ये बॉट नहीं है बंदा है। तो मेरा प्लान और अच्छे से काम करेगा। वो सोचेगा कि मैं नीचे घूम रहा हूँ तो वो पीक तो डेफिनेटली देगा, फिर मैं उसको सरप्राइज करके मार दूंगा। बट भाई आसमान से बंदे उतरने लगे और यहाँ पर मेरे प्लान की ऐसी की तैसी हो गई। पता नहीं कैसे नॉक नहीं हुआ और जो मेरे नीचे बंदा था वो पुश करने लग गया और जो घर के अंदर बंदा है वो कहीं और ही बिजी, उसने पीक ही नहीं दी। यहाँ पर पूरे प्लान की जो चीतें लेटर हुई है पूछो मत। वेल इधर मैंने एक किल तो निकाल लिया, मैं खुश था, लेकिन मुझे पता था घर वाले को अभी भी मैंने मारा है, वो मुझे पीक देगा नहीं, तो मैं थोड़ा थोड़ा पीछे हटने लगा। अब तुम सोच रहे होगे कि मैं पीछे क्यों हट रहा हूँ, तो देखो भैया साइड वाली बिल्डिंग्स में बंदे आ गए, ठीक है, वो मेरे ऊपर एंगल बना सकते हैं, तो इस वजह से मैं पीछे हट के खेल रहा था। और अभी तुमको समझ में आ जाएगा कि मैं पीछे हट के क्यों खेल रहा हूँ। देखो मैं इधर आया तो देखो एक बंदा बालकनी पे ऑलरेडी बैठा हुआ है, वो वेट कर रहा था कि मैं कब सामने वाले घर पे फायर करूँ और ये मेरे को मार दे, लेकिन ये समझ गया मैं क्या कर रहा हूँ, तो ये अंदर भाग गया वापस। अब मैं जानता था ये बाहर तो निकलेगा ही देर सवेर, और ये निकला। अब मैंने इसे नॉक कर दिया, बट फिनिश नहीं कर पाया क्योंकि बहुत बढ़िया जगह नॉक हुआ था। अब इसके टीममेट्स भी वहाँ थे, मिनिमम तीन या चार बंदे तो होंगे ही। तो यहाँ पर मैंने एक थोड़ा हार्ड डिसीजन लिया, मैंने सामने जो घर में था ना उसको इग्नोर करा, because इधर मेरे मल्टी किल्स होने वाले थे, उधर सिर्फ एक ही बंदा था। अब मैं जब यहाँ पहुंचा तो देखो दोनों थ्री स्टोरी के बीच में जो घर है वहां पर एक बंदा है और जिस लाइन पे मैं बैठा हूँ इसमें भी एक बंदा है। तो मैंने स्मोक करा और ये स्मोक किस काहे में लड़के वापस आए यहाँ पर, भाई सस्ते नशे चल रहे। अब देखो दोनों लोग मेरे को पिक दे रहे थे, बट फिर भी मैं भाग के इधर आ गया क्योंकि मेरे को उसको रिवाइव नहीं होने देना था। अब इसको मैंने जैसे ही फिनिश करा ये दोनों पागल हो गए, ये मेरे ऊपर पुश करने लगे और मैं जानता था कि मैं थोड़ा सा फंस चुका हूं इधर।
अब मैं थ्री स्टोरी के अंदर भले ही हूँ बट ये बिल्कुल भी सेफ नहीं, क्योंकि इस थ्री स्टोरी में हर तरफ से एंगल बनते हैं भाई, हर तरफ से। और बंदे अब यार अंधों की तरफ पुश भी नहीं करते, वो थ्रोएबल्स डालते हैं अंदर, मॉली ग्रेनेड ये सब डालते हैं, फिर ही पुश करते हैं। तो यहाँ पर उतना कोई एडवांटेज नहीं होता है टी पी पी लेने का। लेकिन भाई मेरे को बस एक ही बात का डर था कि इकट्ठा पुश ना करें। तो यहाँ पर मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि इनका एक बंदा जो मेरे थ्री स्टोरी के पास है थोड़ा बेचैन हो रहा है, वो मेरी बिल्डिंग में आया, मेरे को लगा ये पुश करेगा, बट ये तभी बाहर निकला और मॉली डालने लगा। लकली इसने मॉली ऊपर वाली फ्लोर पे डाली तो मैं बच गया, लेकिन तभी एक और मॉली इसने निकाली और इसी फ्लोर पे डाल दी। मैं बचने के लिए इधर आ गया, बट यार दीवार के आर पार मेरे को आग पकड़ ली, तो मेरे को पुश करना ही पड़ा, मैंने उसको फिनिश कर दिया। ओ भाई एम असिस्ट, उसके प्री फायर चिपक गया यार मेरे। तो जो भी हो बीस किल निकाले थे तुम्हारे भाई ने, बीस किल पोचिंकी में, भले ही रिकॉर्ड नहीं तोड़ा बट खुश बहुत था मैं। अब मैं उतारा गया था एकदम मिलिट्री आइलैंड के पीछे, तो वहां मैंने बेसिक से लूट उठाई, गाड़ी उठा के सीधा ब्रिज पे आया, क्योंकि मेरे को पता था अगर मैंने एक स्क्वाड मार दी तो मेरा लूट का सारा समस्या पूरा हो जाएगा, और उसके लिए मेरे को ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ा। सामने वाले कंपाउंड में बंदे हैं, यहाँ पर नीचे भी एक बंदा है मेरे पास, उसका फुटस्टेप आ रहा है, ब्रिज पे बंदे हैं और ऊपर पहाड़ी पे एक बंदा ए डब्ल्यू एम चला रहा है। तो यहाँ मैंने इन सब में चूज करा ए डब्ल्यू एम वाले को, क्योंकि तुमको पता है A W M is life. अब ए डब्ल्यू एम वाला यहीं कहीं पर प्रोन था, तो मैं वेट कर रहा था उसके फुटस्टेप का, जो कि उसने मेरे को दे दिया। अब इसको मैंने नॉक कर दिया, बट मेरे को डर था कि पीछे जो घर में बंदे थे और खास करके एक बंदे का फुटस्टेप भी आया था मेरे को, वो कहीं पीछे से ना आ जाए। तो मैंने स्मोक डाला लूटने के लिए, ब्रिज वाले भी मेरे ही कोई देख रहे थे, मेरे ऊपर कोई यू एम पी से फायर भी कर रहा था, और तभी बग्गी आई। अब ये बग्गी वाले बच गए थे, तो मेरे को डर था ये भी पीछे जाके रुकेंगे। अब ये मेरे पीछे भी बंदे हैं, मेरे आगे बंदे हैं, और उन सबका ध्यान मेरे ऊपर है, because मैंने अभी भी यहाँ कायदे से बंदूक चलाई है। तो मैंने फटाफट लूटा, एक और स्मोक कर लिया, ए डब्ल्यू एम उठाई और सीधा गया ब्रिज पे, क्योंकि यहाँ बहुत लड़ाई हो रही थी। अब ब्रिज पे मेरे को कोई दिख नहीं रहा था, लेकिन जरा ये देखो भाई, मैं यहीं पर था और यहाँ पर दो बंदे हैं प्रोन। भाई क्या कैंपिंग चल रही है इधर भाई, बैरल का रिकॉल दिखता है। अब देखो इसने स्मोक करके गलती कर दी यहाँ पर। भाई सच बताऊं तो मामला फिफ्टी फिफ्टी था, बट इस बंदे ने हक दिया तो मेरे को एक इजी किल मिल गई। तो यहाँ पर मैं सोच रहा था मेरा पीछे का सब कुछ क्लियर हो गया, दो बंदे थे दोनों मर गए, लेकिन मैं ये भूल गया ये खुला इलाका है, यहाँ बंदे कहीं से भी खोल के निकल आते हैं। भाई पता नहीं तुमने नोटिस किया कि नहीं, थोड़ा वीडियो को रिवर्स करके देखो भाई, एक गोली का मैं बचा हूँ और एक गोली मेरे पैन पे लड़ी थी। अगर वो एक गोली मेरे प्रॉपर लग जाती ना तो मैं मर जाता। तो ये जो गेम प्ले बच रहा है ना अभी, गेम प्ले में जो मैं हूँ अभी, वो इस पैन की वजह से हूँ भाई।
हाँ मजा आ गई। वेल जो भी हो, मुझे इतना पता था कि कोई बंदा मेरे को तड़के बैठा है, मेरे को ये नहीं पता था वो कितने हैं, वो एक है अकेला या फिर उसके साथ उसके टीममेट है, टीममेट हैं तो कितने हैं, क्या वो टीममेट अलग अलग पोजीशन पे है, सब एक ही जगह पर है, और अगर वो एक है तो क्या वो फ्लैंक कर रहा है, कहीं मेरे ऊपर ब्रिज से पुश ना आ जाए, कहीं नीचे वाले कंपाउंड से मेरे ऊपर कोई फायर ना कर दे क्योंकि मैं ओपन में लेटा हूँ, घास रेंडर होगी नहीं। इतने सारे क्वेश्चन, और मेरे को ये दिख गया, मैंने इसको नॉक कर दिया और फिनिश भी। अब यहाँ पर और क्वेश्चन, क्या ये वही बंदा था जिसने मेरे ऊपर फायर करा या फिर ये उसका टीममेट था, और अगर टीममेट था तो क्या वो भी इसी की तरफ फ्लैंक कर रहा है? भाई बहुत सारे क्वेश्चन थे, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मैंने कहा एक काम करो, स्मोक डालो, गाड़ी उठाओ, निकलो यहाँ से। तो मैं थोड़ा सा ब्रिज की तरफ भी चेक कर रहा है जब तक स्मोक हो रहा है। मेरे को ब्रिज पे कोई दिखा तो नहीं, बहुत गाड़ियाँ खड़ी थी ब्रिज पे लेकिन कोई दिखा नहीं, लेकिन ये दिख गया तो मैंने उसको मार दिया। हेडशॉट नहीं पड़ा बट बॉडी शॉट से काम हो गया। तो अब मेरे को लग रहा था कि हाँ फाइनली मेरे पीछे क्लियर हो चुका है, because दो टीम्स मर गई हैं उधर। अब जो भी हो, मुझे एक बात तो पता था कि ये स्क्वाड का मैच है तो कोई ना कोई प्रॉपर चार बंदों की टीम तो बची रही होगी इधर। तो मैंने अपनी गाड़ी को थोड़ा सा ऐसा लगाया कि मेरे को पीछे से हल्का सा कवर मिल जाए। फिर मैं ब्रिज पे देख रहा था, लेकिन तभी मेरे को किसी का फुटस्टेप आने लगा। अब मुझे पता नहीं क्यों बंदे फुटकर में आ रहे, लेकिन मज़ा बहुत आ रहा है कि करके मैं सबको भर रहा हूँ। तो इसको मारने के बाद अब तो मेरा फोकस और ज़्यादा ब्रिज पे था, लेकिन मैं फिर भी पीछे देख रहा था because जिस हिसाब से मेरे को पीछे से पड़ी थी ना, और मैं बाल बाल बचा था पैन की बदौलत, इस बार शायद ना बचो। लेकिन जब मैं ब्रिज पे आया ना तो फाइनली फायरिंग हुई, कोई मरा और मुझे कोई दिखा, मैंने उसको मार दिया, बात बराबर। अब ब्रिज पे मेरे को नहीं लग रहा था कि और बंदे होंगे वहाँ, मतलब कम से कम छः से सात गाड़ियाँ खड़ी थी, लेकिन क्योंकि ये बंदा अकेला था तो मुझे नहीं लगता ब्रिज पे कोई होल्ड कर रहा होगा, मैं गलत समझ रहा हूँ। अब देखो इधर मैं काफ़ी देर से घूम रहा था because मेरे को समझ भी नहीं आ रहा था मैं कहाँ जाऊँ, प्लस जोन भी आ रहा था तो मेरा पीछे का इलाका क्लियर हो रहा था। तभी मेरे को ये भाई साहब दिखे, तो मैंने वेट करा इनका थोड़ा बाहर आने का कवर से, और फिर मैंने इनको बचा दिया। अब तीन बंदे बच रहे थे, मेरे को हटा दो तो दो बंदे, तो मतलब ट्वेंटी नाइन किल्स कहीं नहीं जा रहे। लेकिन तभी फाइटिंग हुई या फिर कहें फायरिंग हुई, बट मेरे को कोई साउंड नहीं आया उस चीज़ का, मेरे को फायरिंग का साउंड नहीं आया, किल फीड आया। तो मैं समझ गया ये जो भी फायरिंग हुई ये मेरे से काफ़ी दूर हुई है। तो मेरे को आखिरी बंदे को ढूंढना था, तो मैंने अपनी गाड़ी उठाई और ढूंढने लगा। मेरे को समझ में नहीं आ रहा था कि इतने बड़े ओपन इलाके में छुपेगा कहाँ। तो मैं इधर उधर देख रहा था थोड़ा, लेकिन तभी मेरे को नीचे स्मोक दिखाई दिया। मेरे को लगा ये बंदा शायद उधर से ही आ रहा है, तो मैं गाड़ी से उतरने की सोच रहा था, लेकिन तभी भाई फायरिंग कहाँ से हुई, डिकॉय स्मोक था यार ये। तो जो भी हो, मैं यहाँ खुले में तो लड़ नहीं सकता था, तो मैं गाड़ी लेके ऊपर गया और इस बंदे ने मेरी गाड़ी की बैंड बजा दी। अब देखो मैं हर बार जब भी गाड़ी में बैठता हूँ अपने हाथ में अपना प्राइमरी वेपन ले लेता हूँ, मतलब असॉल्ट राइफल। प्लान सिंपल था, मेरे को बंदा जैसे ही देखेगा मैं प्रोन होऊंगा, स्प्रे करके उसे खत्म कर दूंगा। <laughs> बट हाथ में है। <laughs>